नमश्कार स्वागत है आपका मेरे चैनल में आज मैं आपके लिए दो सलाईयों से बनने वाला बड़ा ही असान स्वेटर का डिजाइन लेकर आई हूँ इसके लिए सैंपल के तोर पर मैंने चार सलाईयों उल्टी उल्टी बुनके गौर्डर बनाया है और उसके आगे सीधी सलाईयों से थोड़ा सा बुना हुआ है ये तीन प्लस एक चार का पैटर्न है तो उसे कार्डिंग आप पने फंदे डालीजिएगा मैंने 18 फंदे बनाये है चलो उसको बनाना आप शुरू करते हैं ये दो रंग का डिजाइन है तो इसके लिए मैंने वाइट और ब्ल्यू कलर की उन ली है आप अपनी मर्जी से कोई भी रंग दो ले लेजिए और उसको बनाना से शुरू करेंगे और ये सारा पैटर्ण जो है सीधी और उल्टी स्लाई में ही बनेगा वस हमने फंदों को रंग के हिसाव से आगे बिशे करके बनाते जाना है तो पहला फंदा हमने इसमें वाइट कलर से बुना और आगे उसके ब्लू कलर से एक फंदा बुना फिर तीन बाइट बुने पि प्लीट करना है चार-चार फंदों का यह पैटर्न बनता जाएगा तीन सफेद बनाने हैं और एक हमें निला बनाना है कि इस तरह से अब उल्टी तरफ से हमने अब उल्टी तरफ से हमने दो फंदे सफेद रंग से बने आगे हमने एक निला बना और जो निला था उसके आगे पिछह वाले हमने तीन पंदे करके अन्डे से बना लें है मैं हुआ सकत benefici है कि इस तरह से भर्यां मुझार एक अल्डा निपले रख नहाएख उल्टी दोनों चलायियों में हमने पैलर को चेंज करते जाना है और इस तरह से इसको कंप्लेट करेंगे दूसी स्लाइब को भी अब आगे हमारे तीसरी स्लाइब यह इस तरह से डिजाइन दिख में शुरू हो गया है अब तीसरी स्लाइब में हमने सीधे फंदे ही बुनने हैं और एक ही रंग से जैसे हम नीले का डिजाइन डार रहे थे तो सारे फंदे हमने नीले से बुनते हुए तीसरी स्लाइब को कंप्लीट कर लेना है इस तरह से उल्टी तरफ से हमने यह ले रंग से ही बुनते हुए कंप्लीट करना है दो स्लाइब में हमने धागा चेंज करके फंदे बना लेने हैं और दो स्लाइब सेम बुननी है अब हमने नीले में सपेद के साथ हमने बनाते जाना है इस तरह से हमने एक फंदा सभेद बोना अब जै तीन नीले बुल लेने हैं फिर आगे एक सभेद बुल लेना है और इसी तरह से तीन प्रस एक अबाटर रपीट करते हुए इस लाइगों हमने कम्पीर करना है कि अबाटर बुल दो कहां चला हे कि अबाटर्व हमने उसके तरह से दो पंदे नीले बुलने हैं और अगरा हमने सभेद बुन के तीन स्ऀना पंदे सेम गलर बुन लेने हैं और इसी तरह से सभेंगे ज़ीना है बना लेना है है दी इक है करना है अब चीधी दरफ से हमने सपया दरफ से सारे पंदी सीध्य कोनता हुए कम्लीट करना है इस पैटन वह सिर्फ दो सलाईयों से हमने बनाया है और दो सलाईयों में हमने पंदे आगे पिछे करते हुए रंग से बनाते जाना है और हमारा डिजाइन बनता जाएगा यह पूरी सलाई हमने एकी रंग से बोल दी अब उट्टी दरब से भी हमने इसी रंग से पूरी सलाई बना देनी है यह देखिए अब इस तरह से दिखना शुरू हो गया है बड़ा ही प्यारा डिजाइन बनकर आ रहा है बहुत ही असान है आप जरूर ट्राइब करिएगा मिलते अगली वीडियो में धन्यवाद बन्यवाद